राधे राधे बंधुओं, आपका स्वागत है मेरे चैनल धर्म और ज्ञान में। आजकल लोग जब अध्यात्म से जुड़ जाते हैं तो कुछ लोगों का ये मानना होता है कि हम भगवान की सिद्धियाँ प्राप्त कर लें। कोई माता रानी की सिद्धि प्राप्त करता है, कोई हनुमान जी की। जैसा जिसका जिस भगवान में ज़्यादा आकर्षण होता है उस भगवान की सिद्धि प्राप्त करने के इंसान को रुचि लग जाती है। तो हम जानते हैं hanuman ji ki siddhi प्राप्त कैसे होती है। अपने घर का एक शांत कमरा चुन लें जहां आप भगवान की पूजा पाठ करेंगे सिद्धि प्राप्त करने के लिए। उस कमरे को साफ सुथरा कर कर गंगा जल से पवित्र कर लें। उस कमरे में पूर्व दिशा की तरफ एक चौकी रखें, उस पर केसरिया रंग का आसन बिछाएं और इसके लिए आपको शुक्ल पक्ष का पहला मंगलवार चुनना है। शुक्ल पक्ष के पहले मंगलवार से ही साधना शुरू करनी है। केसरिया आसन पर हनुमान जी की मूर्ति स्थापित करें। उनके सामने घी का दिया जलाना है। पांच मुखी रुद्राक्ष की माला चाहिए, जिससे आप सात माला का इकतालीस दिन तक जाप कर सकें। अब जानते हैं हनुमान जी की चौकी कैसे लगाएं। केसरिया आसन के सामने चौकी बनाएं। तीन ईंट रखकर उस पर लाल कपड़ा बिछा लीजिए। उसके ऊपर हनुमान जी का सिद्ध यंत्र या हनुमान जी की प्रतिमा स्थापित करें और पूजा अर्चना करें। चौकी पर एक मिट्टी का कलश स्थापित करें। उस कलश में पानी भर के रखें। उस कलश के ऊपर एक पानी वाला नारियल लाल कपड़े में लपेट कर उस कलश के ऊपर स्थापित कर दें। इसके बाद खुद भी केसरिया रंग के वस्त्र पहने। कि चौकी के सामने अपना खुद का बैठने का आसन लगाएं। उस आसन पर भी केसरिया रंग का, लाल रंग का आसन बिछाएं, क्योंकि मंगल का जो ग्रह होता रंग होता है, मंगल ग्रह का रंग होता है लाल होता है, इसलिए लाल रंग का ही आसन लेना है। उस पर बैठ जाएं और खुद भी केसरिया रंग के वस्त्र धारण करने हैं। एक घी का दिया जलाना है और साथ ही अगरबत्ती धूपबत्ती भी जलानी है। कोई भी पूजा शुरू करने से पहले सबसे पहले संकल्प करते हैं। तो अब देखते हैं संकल्प कैसे करना है। संकल्प करने के बाद साधना शुरू करनी है। संकल्प लेने के लिए दाएं हाथ में थोड़ा सा जल लें और कहें, हे परमपिता परमात्मा, फिर अपना नाम बोलें, अपना गोत्र बोलें। आप सबकी कृपा से मैं हनुमान जी की मंत्र की सिद्धि करने जा रहा हूँ, मुझे मेरी साधना में सफलता प्रदान करें। इतना कहने के पश्चात अपने दाएं हाथ में जो जल लिया है उसे ज़मीन पर छोड़ दें और अपने दोनों हाथों में तीन दोनों हाथों से तीन बार ज़मीन को स्पर्श करना है और यह मंत्र बोलना है, ओम श्री विष्णवे नमः, ओम श्री विष्णवे नमः, ओम श्री विष्णवे नमः।
इसके बाद अब दाएं हाथ में माला धारण करनी है पांचमुखी रुद्राक्ष की। फिर अब अपने 108 बार गणेश जी के मंत्र का जाप करना है, क्योंकि गणेश जी को ही बनाना बहुत ज़रूरी है। कोई भी भगवान की साधना में रुकावट ना है, इसलिए 108 बार ओम गंग गणपति नमः मंत्र का जाप करना है। उसके पश्चात भगवान श्री राम का स्मरण करें, क्योंकि hanuman ji को तो राम जी के दास हैं, दासत्व भक्ति करते हैं hanuman ji भगवान राम की, तो hanuman ji और राम जी का स्मरण करते हुए आपको फिर मंत्र का जाप करना है, जिससे आपको सिद्धि प्राप्त करनी है। अब देखते हैं मंत्र कैसे जाप करना है। देखो, शुरू के कुछ दिनों में आप मंत्र को बोलकर भी जाप कर सकते हैं। जब आपको मन मंत्र अच्छे से स्मरण हो जाएगा तो मंत्र का मन ही मन उच्चारण करना है। जितनी आप में सामर्थ्य हो उस हिसाब से आप संख्या तय कर लें। आप रोज कितनी माला का जाप करेंगे। एक माला कर सकते हैं, तीन माला कर सकते हैं, पांच माला या फिर सात माला का जाप आपको करना है। मतलब कम से कम आपको 45 मिनट तक तो जाप के लिए बैठना ही है। और आपको एक निश्चित समय भी निर्धारित करना होगा कि या तो आप सवा सात पे बैठें, सवा सात मतलब सात पंद्रह पे, या आठ पंद्रह पे, या नौ पंद्रह पे, दस पंद्रह पे, इन चारों में से कोई सा भी टाइम आप अपने अकॉर्डिंग निश्चित कर लीजिए कि इस समय मुझे साधना करनी है। और ये साधना आपकी इकतालीस दिन तक चलेगी और उसी जगह पे ही करनी है, वो जगह नहीं बदलनी। जहाँ पे आपको साधना शुरू करनी है वहीं पे ख़त्म करनी, चौकी हिलानी नहीं है। इकतालीस दिनों के बाद ही चौकी हिलेगी। इकतालीस दिनों तक साधना करनी है। हनुमान जी का मंत्र मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। ओम हम हनुमते रुद्रात्मकाय हुम फट। जब आपके इकतालीस दिनों का जप संपूर्ण हो जाए तो उस नारियल को कुछ दक्षिणा के साथ हनुमान जी के मंदिर पर चढ़ाई आए। हनुमान जी के समक्ष मनोकामना पूरी होने के बाद हनुमान जी को सवा मणि लगाने का संकल्प लें। इस साधना में कुछ नियम को भी फॉलो करना है। इकतालीस दिन तक ब्रह्मचर्य का पालन अवश्य करें। इकतालीस दिन तक किसी प्रकार का नशा सॉरी किसी प्रकार का नशा और मांसाहारी सेवन ना करें। साधना काल के दौरान अपने घर का विशेष तौर तरीके से साफ सफाई का ध्यान रखें, स्वयं भी शुद्ध रहें। साधना के समय केसरिया रंग के वस्त्र अवश्य धारण करें। केसरिया वस्त्र धारण करने के बाद ही मंत्र जाप करें। साधना काल के दौरान मन में किसी के प्रति नकारात्मक या बुरे विचार या ईर्ष्या द्वेष ना लाएं। अगर आप नियम पूर्वक श्रद्धापूर्वक इस नियम का पालन करते हैं तो आपकी साधना निश्चय ही सिद्ध हो जाएगी। आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना, बड़ा से बड़ा संकट हनुमान जी स्वयं ही हर लेंगे, क्योंकि हनुमान जी तो संकट मोचन कहलाते हैं, इसलिए हनुमान जी अपने भक्तों के सारे संकट हर लेते हैं।
यह जानकारी मैं आपको पुस्तक पुराणों में से देती हूँ। आपका काम होना ना होना आपकी श्रद्धा भक्ति पर निर्भर करता है। कमेंट्स में ओम हम हनुमते नमः जरूर लिखें, जय श्री राम जरूर लिखें। राधे राधे।